Hey aspirants, welcome back to professional banking. स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ पजल्स का डिस्कशन कर रहा हूँ फिलहाल, ठीक है। और अभी हम आज बात करने वाले हैं Box Based Puzzle की। इससे पहले मैं सिक्वेंशियल puzzle पढ़ा रहा था, उसमें तीन तरह की puzzle होती हैं, मंथ, डे और ईयर। वो तीनों की तीनों की तीनों puzzle मैंने करा दी है टोटल बारह लेक्चर में, ठीक है। अब हमारा एक टाइप चेंज हुआ है और Box Based Puzzle में एंटर किए हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइप की puzzle है क्योंकि ये हर एग्जाम में आती है, चाहे वो क्लर्क हो चाहे वो पीओ, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है और वन ऑफ द माई, मतलब कहें मेरा सबसे बेस्ट है, मुझे बहुत अच्छी लगती है इस टाइप की puzzle क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें चीज़ें कर सकते हैं हम एक्स्ट्रा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं वीडियो में क्या है। लेकिन उससे पहले एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर दो, ठीक है। और मेरा ये Telegram चैनल है at the rate professional banking official, इसको ज्वाइन कर लो क्योंकि सारी पीडीएफ और लिंक मैं यहीं पे डालता हूँ, ठीक है। और जो puzzle के बारह लेक्चर मैंने बनाए थे सीक्वेंशियल टाइप के, वो मैं एक पीडीएफ पूरा बना के उसको आप लोगों को दे दूंगा। आप ये मान के चल लो कि एक में तीन है तो छत्तीस puzzle के आसपास आपको उसमें मिल जाएगी, ठीक है। तो आपका एक सीक्वेंस से तैयार हो जाएगा कि कौन सी puzzle में आप वीक हो, तो आप उसके अलावा भी कहीं से आपको पीडीएफ मिलती है तो आप उसमें अपना मतलब दे सकते हो, अच्छा कर सकते हो उसको, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज वीडियो में हमारे पास क्या है। तो जैसा कि मैं बात कर रहा था कि Box Based Puzzle से हम शुरुआत करेंगे, तो Box Based Puzzle एक बहुत सिंपल सी puzzle लेकर आया हूँ। शुरुआत आधी मतलब नॉर्मल puzzle से करेंगे और धीरे धीरे एक बार कॉन्सेप्ट सिखा दूंगा, उसके बाद धीरे धीरे हम लोग इस चीज़ को करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या है। तो इसमें मैं वही हम लोग ये वाला जो मतलब अपना पैटर्न था वही रखेंगे, स्टेप वाइज चलेंगे, ठीक है। स्टेप वाइज चीज़ों को करेंगे। स्टेप वन में कंडीशन पढ़ेंगे। सबसे अच्छी बात इसमें ये होती है ना कि इसमें बहुत कम पढ़ना होता है, खाली देखना होता है कि कितने बॉक्सेस हैं बस, और कुछ नहीं होता इसमें। और अगर कोई वेरिएबल दे रखा अलग तो वो देखना होता है बस, और कुछ नहीं देखना होता इसमें, ठीक है। चलो देख लेते हैं। कह रहा है there are seven different boxes, ये बॉक्सेस के नाम दिए हुए हैं but not necessary in the same order. बस अब यहाँ तक हो गया, अब शुरू कर दिया इसमें। तो इसमें आपको ना क्या करना होगा, आप ना बना लो, एक टेबल बना लो, सात बॉक्सेस का टेबल बना लो, उसके बाद चीज़ों को रखना शुरू करेंगे, ठीक। चलो बना लेते हैं एक बार। तो बनाएंगे हम लोग टेबल। तो सात बॉक्स हैं टोटल, सात छः पाँच चार तीन दो और एक, ठीक है। सात बॉक्सेस हमने बना लिए, ये हमारे सात बॉक्सेस हैं। और ये लाइन मैंने खींची है कि अगर पॉसिबिलिटी बनेगी तो कोशिश करेंगे कि अगर दो पॉसिबिलिटी एक साथ चला सकें तो चलाएंगे, ठीक है। क्योंकि इसमें ना यही चाहिए, इसमें बहुत पॉसिबिलिटी बनती है बहुत, और जितनी जल्दी आप पॉसिबिलिटी एलिमिनेट करोगे ना उतना ज़्यादा आपको एग्जाम में बेनिफिट मिलेगा, ठीक इसका। चलो देखते हैं।
All the boxes are kept one above another, यहाँ तक हो गया। The position of the lower most box in number one, okay I am really sorry, यहाँ तक नहीं था ये, ये आगे तक था। Number one and the box above is number two, so on, ठीक है। नंबर वन सबसे नीचे होगा, उसके बाद सो ऑन ऊपर नीचे जाएंगे, ठीक है। ये यहाँ यहाँ तक आप लोग पढ़ लिया करना, ठीक है। आई एम रियली सॉरी, मैं पूरा नहीं पढ़ा इसके लिए। चलो आगे देखते हैं। Only three boxes were kept between P and R. तो पी और आर में तीन बॉक्सेस हैं, तो तीन ऐसे बना के तीन लिख देंगे, ठीक है। कह रहा है box S is not kept above R, मतलब ऊपर नहीं है तो कहाँ है, नीचे है, तो एस कहीं नीचे ही होगा, ठीक है। ऐसे बना देते हैं, कोई बात नहीं। अच्छा, आर और पी का मुझे नहीं पता है कौन ऊपर नीचे है, इस वजह से मैं इसको इस तरह लिखता हूँ इस लाइन में। अगर मुझे पता होता तो मैं ऐसे या लग लिख के मतलब ऐसे लिख देता, पी एक दो तीन छोड़कर आर और ऐसे बना देता, ठीक है। तो इस तरह इस, इसको मैं इस तरह इसीलिए लिखता हूँ, इस बात का ध्यान रखना। चलो, only one box is kept between R and M. अब देखो आर और एम में एक बॉक्स है, आर ऑलरेडी लिखा हुआ है, लेकिन मैं इसको अलग क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे मुझे पता ही नहीं कौन ऊपर है कौन नीचे, इस वजह से मैं इसको अलग लिख दे रहा हूँ, और इसको भी मैंने इसी तरह लिखा, ठीक है। चलो, box O is kept exactly between P और एन। अब ये इसको देखो, पी स्लैश एन की एग्जैक्ट बिटवीन में ओ होगा, ठीक है, ऐसे लिख दो, exact between P slash N, ठीक, ऐसे। उसके बाद देखो box Q, sorry Q box is not at the bottom most position, Q आपका इस जगह पे नहीं आएगा, काट देंगे। Box R is kept immediately above Q, अच्छा क्यू के तुरंत ऊपर होने वाला है कौन, आर, ठीक है। देखो अब मैं आपको दिखाता हूँ कंडीशंस जो हिडन होती हैं, ध्यान से देखना। जो कंडीशन इसमें हिडन होती है उस कंडीशन को मैं दिखाने की कोशिश करूंगा आपको। एक बात मुझे बताओ कि पी, आर और तीन कितने हो गए, तीन ये चार पाँच, पाँच हो गया ना। ध्यान से देखना, अगर आर यहाँ पांचवा है तो छठवां और सतवां, सात तो दिख रहे हैं, सात बॉक्स सात लोग। हम ना जब भी इस तरह की puzzle आएगी, जब भी इस तरह के बाद सबसे पहली कंडीशन तुरंत इसको रखेंगे। अगर ये मिल गया मुझे तो सबसे पहले इसी को तुरंत रख देंगे। इसको रखने का रीज़न ये है कि आप puzzle शुरू कर दोगे बनाना, और एक बार जब आप puzzle शुरू कर दोगे बनाना ना तो कहीं ना कहीं बनी जाएगी। वरना कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कंडीशन लिखने के बाद सोचते हैं कहाँ शुरू करें। तो आप जब ये कंडीशन लिखते रहा करो ना, उसी वक्त जोड़ते रहा करो कि कितने लोग होने, जैसे पता चला कि यहाँ जुड़ रही है तो दिमाग में ये चलना चाहिए कि जब puzzle जैसे ही मैं कंडीशन सारी लिख लूँगा तो puzzle यहीं से शुरू करेंगे तुरंत, ठीक है। वेट नहीं करेंगे कि क्या करें क्या करें क्या करें, है ना, तुरंत रखेंगे, शुरू कर देंगे और एक सीक्वेंस से चेक करते चले आएंगे, ठीक है। चलो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे puzzle को लिखना। मुझे नहीं पता puzzle सही बनेगी या गलत, लेकिन मुझे इतना पता है कि यहाँ इसको रखने पे सातों बॉक्स फिल हो जाएंगे, इस वजह से मैं इसको रखूँगा, ठीक है। पी को मैं यहाँ रखूँगा, तीन छोड़कर आर को मैं यहाँ पे रखूँगा, एक छोड़कर एम को यहाँ पे रखूँगा, मेरा कंडीशन फिल। अच्छा, उसके बाद आर के नीचे होना चाहिए एस, लेकिन वहाँ पे देखो क्यू लिखा है यहाँ पे, और आर के नीचे एस, देखो गल-, गलत हो गई ना कंडीशन, इसका मतलब ये गलत हो गया। इतना मुझे पता चल गया कि ये कंडीशन तो गलत है। अच्छा, अब मुझे एक बात बताओ कि सेम, सेम ही को, चलो यहाँ पे लिखा रहने दो, सेम चीज़ को मैं एक स्टेप नीचे खींच दूं, अगर इसको सॉरी यहाँ पे एम लिख दें, एम। सेम चीज़ को अगर एक स्टेप में नीचे खींच दूँ, ये ऐसे कर दूँ, पी को यहाँ रखूँ, आर को यहाँ रखूँ, तो पॉसिबल है क्या कि एम को, को रख दूँ? एम ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। चलो मैं मान लिया एम को यहाँ रख दिया मैंने, तो क्यू यहाँ आएगा जो कि पॉसिबल नहीं था, और आर के नीचे तो ऐसा आना है मेरे भाई, तो मिनिमम आर के नीचे दो, दो लोग चाहिए ही चाहिए मुझे। तो इसका मतलब ये वाली कंडीशन गलत। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ कि पी नीचे होगा आर के, ये कंफर्म हो गया। अब इतना मुझे पता चल गया तो मैं आर को फिर ऊपर रखूंगा, तीन छोड़कर मैं पी को यहाँ रखूंगा, और अभी नहीं पता आर से एक छोड़कर एम चाहिए था, एम को यहाँ रख दूंगा। अच्छा, पी से रिलेटेड कंडीशन, कंडीशन दे रखी थी, पी और एन के एग्जैक्ट बीच में कौन होने वाला है, ओ होने वाला है। तो एग्जैक्ट बीच में कब होगा, जब तीन का गैप, तीन का गैप होगा, मतलब एक पर्सन का गैप होगा, या दो, तीन पर्सन का। जैसे मान लो कि एक पर्सन पी और एन के बीच में एक पर्सन का गैप है, तो एक, एक ही एग्जैक्ट बीच है ना। अच्छा, अब पी और एन के बीच में जब एक दो तीन पर्सन का गैप होगा तब होगा, एग्जैक्ट बीच ही आएगा ना, एक इधर एक इधर। या फिर पी और एन के बीच में एक दो तीन चार पाँच, पाँच लोग गैप हो तब एग्जैक्ट बीच होगा ना ये, मतलब ऑड, ऑड नंबर्स का गैप होगा, ऑड नंबर्स का, तभी एग्जैक्ट बीच में कोई बैठ पाएगा, इवन नंबर के गैप में नहीं बैठ पाएगा। ध्यान देना ऊपर कहीं इवन ऑड नंबर का गैप दिख रहा है, इसके अलावा तो यहाँ पे एम बैठा है, इसका मतलब ऊपर तो एन नहीं बैठेगा, एन बैठेगा नीचे। यहाँ पे एन अगर यहाँ बैठेगा तो कौन बैठेगा यहाँ पे, ओ बैठेगा। अच्छा, आर के जस्ट नीचे कौन बैठा हुआ था, क्यू बैठा हुआ था, क्यू को यहाँ बैठाएंगे, और आर के नीचे था एस, एस को यहाँ बैठाएंगे। देखो puzzle बन गई, बन गई ना, सब सही बना है। पी और आर में तीन लोग का गैप है, आर के नीचे है एस, आर से एक छोड़कर है एम, आर के जस्ट नीचे है क्यू, और पी और एन के एग्जैक्ट बीच में है ओ, है ना सही, परफेक्टली बन गई, ठीक है। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। नहीं समझ में आ रही है कोई बात नहीं, धीरे धीरे चीज़ें समझ में आने लगेंगी, ठीक है। सॉल्व करो, सोचो उस पर, मतलब एक कंडीशन को लिखो तो सोचो कि और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ की बन सकती है। जब तक ना कंडीशन को लिख के आप पॉसिबिलिटी नहीं चेक करोगे puzzle नहीं बनेगी, इस बात का ध्यान रखना। जितनी जल्दी आपने पॉसिबिलिटी चेक करना सीख लिया कि यहाँ रखते ही कितनी पॉसिबिलिटी टोटल बन रही है, सारी पॉसिबिलिटी कैसे एलिमिनेट करेंगे, दो, दो कंडीशन को आपस में मर्ज करके कैसे पॉसिबिलिटी एलिमिनेट करते हैं, ये सारी चीज़ें जब तक नहीं सीखोगे puzzle नहीं बनेगी आपसे, याद रखना इस बात को, ठीक है। इसीलिए मैं हर पॉसिबिलिटी को एक एक करके चेक कराता हूँ, ठीक। चलो नेक्स्ट देखते हैं अगले puzzle में हमारे, हमें क्या कहा गया है। नेक्स्ट जो puzzle है, पेन का कलर बदल लेता हूँ। नेक्स्ट puzzle है, कह रहा है एट चेयर, इस बार आठ चेयर हैं, A B C D are placed in a linear stack, ठीक है, from top to bottom, not necessary in the same order, A is not placed at the, अच्छा यहाँ से कंडीशन स्टार्ट हो गई, तो एक सेम ऑर्डर में आठ चेयर है, ठीक है, आठ चेयर एक सेम ऑर्डर में है, ठीक है। अब क्या करना है हमें कि आठ बना लेंगे चेयर का लिए, चेयर के लिए स्टैक्स, ठीक। चलो बना लेते हैं, आठ सात छः पाँच चार तीन दो और एक, आठ स्टैक बना लिए। बहुत ज़्यादा गैप कर दिया, रुक जाओ एक मिनट, ज़्यादा ही गैप कर दिया, थोड़ा और कम करते हैं। आठ सात छः पाँच चार तीन दो और एक।
फिर मैंने इसको बनाया। इसको बनाने का रीज़न क्या है, इसको बनाने का रीज़न है अगर पॉसिबिलिटी आती है तो हम तुरंत तुरंत, क्योंकि इसमें देखो वेरिएबल नहीं दिया हुआ है, जब वेरिएबल नहीं दिया होता ना तो पॉसिबिलिटी चेक करना आसान होता है, एक साथ दो पॉसिबिलिटी को चलाना भी आसान होता है, ठीक है। चलो एक एक करके हम दोनों पॉसिबिलिटी को चलाएंगे। एक सेकेंड, सॉरी गाइस। चलो, A is not placed at the bottom most position और थर्ड पोजीशन फ्रॉम द बॉटम। तो कह रहा है थर्ड पोजीशन फ्रॉम बॉटम ये है, यहाँ नहीं होगा, और ए बॉटम मोस्ट पे नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद देखो G is placed either at the second position from the top और at third position from the bottom और एट बॉटम मोस्ट पोजीशन। मतलब जी, एक मिनट इसको थोड़ा किनारे रखूं क्योंकि बॉटम और थर्ड की फिर बात किया है। जी कह रहा है सेकंड टॉप से है, उसके बाद थर्ड बॉटम से है और बॉटम पे है। देखो ध्यान से, एक बार में जब तक कंडीशन नहीं समझोगे ना बहुत दिक्कत होगी, दोबारा बार बार कंडीशन पढ़ोगे तो लेट होगा, टाइम लगेगा उतना ही, ठीक है। देखो कह रहा है G is placed either at second position from the top, तो सेवन पोजीशन हो गई, और at third position from the bottom third हो गई, और at the bottom position, bottom position, ये तीन जगह जी के लिए है। अब देखो only three chair are placed between B and G, तो बी और जी में तीन चेयर हैं, बी एक दो तीन छोड़कर जी, ठीक है, बी और जी में तीन चेयर है, ओके। उसके बाद क्या रहा है, F is placed just above H, H के तुरंत ऊपर बैठा है F, okay. H is neither placed at the second position from the top, मतलब एच यहाँ पे नहीं आएगा from the top, nor at the third position from the bottom, अच्छा एच यहाँ पे भी नहीं आएगा, okay. C is placed above E and E is placed above A, A के ऊपर है कौन, ई, और ई के ऊपर कौन है, सी, ठीक है। D is placed three place below B, three place below B का मतलब क्या होता है, बी का first place, second place, D third place, ठीक है, बिलो बी होगा, ऐसे लिख देंगे, ठीक। अच्छा ये कंडीशन जैसे आपने लिखी डी वाली, कुछ दिखा आपको, आपको कुछ ये चीज़ दिखा जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ, ध्यान से देखना। एक दो तीन चार पाँच, बी तो पांचवा था, यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच, बी पांचवा था, छः सात आठ दिख गया ना, आठों के आठों, बस रख दो, चेक कर लो, ठीक है, सही हो गया नहीं। अगर मैं बी से नीचे डी को रखूं तो मुझे बी के ऊपर चाहिए जी, एक दो तीन छोड़कर जी चाहिए और एक दो छोड़कर डी चाहिए। अच्छा इस चीज़ से क्या पॉसिबल है, क्योंकि जी की कंडीशन मुझे दे रखी है, जी कहाँ कहाँ बैठ सकता है।
अगर मैं जी को यहाँ बैठा दिया, तीन छोड़कर बी को यहाँ बैठा दिया और दो छोड़कर डी, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है भाई, जी वहाँ बैठेगा ही नहीं। इसका मतलब ये वाली कंडीशन मेरी चली गई। जी को यहाँ बैठा दूँ तो भी पॉसिबल नहीं है। क्यों नहीं पॉसिबल है? क्योंकि बी यहाँ बैठेगा तो दो छोड़कर डी चाहिए नीचे ना मुझे, तो ये भी पॉसिबल नहीं। इसका मतलब जी के लिए जो प्लेस बची वो ये बची या तो बॉटम वाली बची। तो नीचे यहाँ सीक्वेंस में आ रहे हैं ना हम, तो सीक्वेंस में देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर रखते हैं जी को, तीन छोड़कर बी को यहाँ रख देंगे, ठीक है, और दो छोड़कर डी को यहाँ पर रख देंगे, ठीक है, इतना हो गया। अच्छा एफ और एच, अब दो लोग बचे एक साथ जो आने वाले हैं। एफ और एच के लिए दो कंडीशन मुझे दिख रही है, या तो यहाँ दिख रही है या तो यहाँ दिख रही है, ठीक है, यही दो जगह दिख रही है। चलो एक जगह, एक एक जगह रख के देखेंगे। चलो एफ और एच को अगर मान लो नीचे रखता हूँ मैं, एफ और एच को यहाँ पे रखता हूँ, बस केस चेक कर रहा हूँ तुरंत तुरंत जल्दी जल्दी, मैं ये नहीं देख रहा कि कहाँ होंगे कहाँ नहीं होंगे, मैं एफ और एच को लगातार रखता जा रहा हूँ, मैं देखता जा रहा हूँ, केस चेक कर रहा हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी। अगर एफ को, एफ और एच को यहाँ पे रखता हूँ तो आ, क्या क्या कंडीशन बची है मेरे पास, एक ये कंडीशन बची है, तो ए यहाँ हो जाएगा, ई यहाँ हो जाएगा और सी यहाँ हो जाएगा। देखो सही बना है, जी यहाँ पे है, एफ एच यहाँ पे है, ए और ई और सी, सारी चीज़ें सही बनी है, कुछ गड़बड़ नहीं बना है, ठीक है। मतलब एफ और एच यहाँ आ सकता है। चलो अच्छा, एक कंडीशन एफ और एच की और थी ना, चलो उसको देख लेते हैं एक बार। ए ई और सी, इसको हटा देते हैं। एफ और एच को अगर मैं, अगर मैं यहाँ पे रख देता एफ और एच को, अगर मैं यहाँ पे तो गलत क्या होता, देखो सी तो कन्फर्म यहाँ आता क्योंकि सबसे ऊपर था वो, और ई यहाँ आता और ए यहाँ आ जाता, और ए यहाँ पे मना कर रखा है, देखो इसका मतलब ये वाली कंडीशन मेरी गलत हो जाती। ओके ठीक है, ये वाली ई ए, अच्छा एफ एच, रुक जाओ रुक जाओ, क्या गड़बड़ किया हूँ, एफ एच, ठीक है, एफ एच यहाँ रखेंगे, ये हटाएंगे, ओके सी हटाएंगे, बी डी, हाँ जी एच, ठीक है, इतना कंडीशन मेरा गलत हुआ, ठीक है। एफ एच यहाँ पर नहीं आएगा, इसका मतलब एफ एच तो इस वाले में तो एफ एच यहीं आने वाला है, ठीक है, एफ एच यहाँ आएगा और यहाँ से puzzle बन भी जाएगी, यहाँ पे ए ई और सी, यहाँ पे puzzle बन भी रही, लेकिन मैं यहाँ puzzle बनाने नहीं आया हूँ, मैं अप्रोच सिखाने आया हूँ। तो मैं एक चीज़ और करूँगा, जी की एक पॉसिबिलिटी बची हुई थी ना, चलो जी की दूसरी वाली पॉसिबिलिटी को देखते हैं क्या है उसमें, क्यों गलत हुआ था वहाँ। जी को यहाँ रखा, एक दो तीन छोड़कर बी को यहाँ रखेंगे, तीन छोड़कर था, दो छोड़कर डी को यहाँ पे रखेंगे। एफ एच के लिए कितनी कितनी पॉसिबिलिटी बची है, एफ एच के लिए अब देखो पॉसिबिलिटी कहाँ कहाँ बची है, यहाँ बची है और यहाँ बची है और यहाँ बची है, ठीक है। अब देखना ध्यान से, ध्यान से देखना, एच को मना कहाँ कहाँ किया है, एच इस पर नहीं आएगा, मतलब ये वाली पॉसिबिलिटी एफ एच की गई। अच्छा एच इस, इस वाले पर नहीं आएगा, एच इस वाले पर नहीं आएगा, तो ये वाली पॉसिबिलिटी भी गई, ठीक है। एक ही जगह बच रही है एफ एच के लिए, एफ और एच यहाँ पे आएंगे, आएंगे, आपको भी पता मुझे भी पता। अब देखो सी यहाँ आएगा, ई यहाँ आएगा और ए यहाँ आएगा, इस पॉसिबिलिटी में ए फिर गलत हो गया, इसका मतलब ए ही गलत हो रहा था हर जगह, ठीक है। तो कंफर्म हो गया मैं कि वो जो मैंने बनाई थी वो वाली पॉसिबिलिटी, जी को मैंने बीच में रख के और फिर जी को मैंने यहाँ रखा, तीन छोड़कर बी को मैंने यहाँ पे रखा, दो छोड़कर डी को मैंने यहाँ पे रखा, फिर एफ और एच को मैंने यहाँ पे रखा, फिर सी ई और ए, ऐसे ये पॉसिबिलिटी मेरी एकदम परफेक्टली सही बनी है, ठीक है। तो कोई दिक्कत गड़बड़ी हो तो मुझे बता देना कमेंट बॉक्स में, अदरवाइज ये puzzle एकदम सही बनी है, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी ना, नहीं समझ में आ रही कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना तुरंत, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं अगली puzzle क्या है हमारे पास।
अब बात करेंगे अगली puzzle की। अगली जो puzzle है वो है, कह रहा है seven boxes A B C D E F G are placed in a seven different shelf one above another such that bottom most shelf in number one, ठीक है। The the one box, the one box one is number two, अच्छा कोई गड़बड़ लिखा है ये। उसके बाद सो ऑन, मतलब उसके कह रहा है एक बॉटम है, उसके बाद दो तीन चार पाँच ऐसे बोला, ठीक है। उसके बाद कह रहा है टॉप मोस्ट सेल्फ, ठीक है, इस नंबर सेवन, सात पाँच जो है टॉप मोस्ट है। ईच बॉक्स, अब ये बॉक्स कुछ कंटेन करते हैं, ब्लैक वाइट कलर है ना, कलर है इनके पास। उसके बाद यहाँ से puzzle स्टार्ट हो गई। तो हमें पता चल गया सात बॉक्स हैं, सातों को लिख लेंगे, सात छः पाँच चार तीन दो और एक, सातों को लिख लिया। अब थोड़ी सी बड़ी बनाएंगे ये लाइन क्योंकि इसमें हमें कलर भी लिखना होगा, ठीक है। थोड़ी सी बड़ी बनाएंगे और इसमें हम पॉसिबिलिटी नहीं बना सकते, मतलब बना तो सकते हैं लेकिन थोड़ा हौच पौच हो जाएगा, इस वजह से पॉसिबिलिटी नहीं, हम एलिमिनेट करके चलेंगे, एलिमिनेशन मेथड से इसको देखेंगे, ठीक है। चलो अब एक एक करके कंडीशन को नोट कर लेते हैं। कह रहा है box A is placed at placed in an odd numbered shelf, तो ए को ऑड पे बैठाया है, ए जो है वो ऑड पे बैठेगा, ऑड पे, ठीक है। बिलो एफ, अच्छा एफ के नीचे है, चलो ऐसे एरो बना दो, एफ लिख दो, ठीक है। The box E is placed on third shelf, अच्छा थर्ड पे तो गया ई, ई यहाँ पे आ गया, इसका मतलब अच्छा एफ के नीचे है, ए को देख, ध्यान से देखना, ए कहाँ है, एफ के नीचे है, मतलब ए ऑड पे है, एफ के नीचे, मतलब ए यहाँ तो नहीं आएगा, ये भी कंफर्म। अच्छा ए थर्ड पे ई आ गया तो वहाँ भी नहीं आएगा, इसका मतलब ए के लिए पांचवा बचा और पहला बचा, यही दो बचा ए के लिए, ठीक है। लिख देते हैं वहाँ पे कि ए यहाँ आ सकता है, यही पॉसिबिलिटी है ए के लिए, ठीक है। अब देखो ध्यान से, कह रहा है four boxes are placed between G और ए, लो भैया और क्लियर हो गया, एक दो तीन चार। अब ए को अगर मैं यहाँ रख दूंगा तो चार बॉक्स में जी को कहीं रख ही नहीं सकता, देख लो एक दो तीन चार, जी कहाँ रखूँगा, इसका मतलब ए के लिए तो कंफर्म पता चल गया कि ए कहाँ आएगा, ये हो गया मेरा कंफर्म, ठीक है। ये चीज़ आपके दिमाग में चल रही होनी चाहिए पहले से ही, ठीक है। तो ए का मुझे पता चल गया, अब ए का पता चल गया तो एक दो तीन चार छोड़ के जी का भी पता चल गया मुझे, ठीक, ओके। चलो अभी एफ का नहीं पता। A which contain blue colour, अच्छा ए को बता दिया कि ब्लू कलर पसंद है तो ब्लू को लिख देंगे, ब्लू कलर, ठीक, ये भी हो गया ना, हटा दो इसको। The box C contains black colour and is placed above box G, G के ऊपर एक ही जगह दिख रही है, वहीं रख देंगे सी को और ब्लैक को, ठीक है, ब्लैक को, ठीक। चलो नेक्स्ट देखते हैं, number of boxes placed above white colour box is one less than that of number of boxes placed below red colour. तो वाइट कलर का जो बॉक्स है ना, वाइट कलर का जो बॉक्स है और रेड कलर का जो बॉक्स है, दोनों में एक चीज़ बताई गई है कि इसमें एक कम होगा, रेड में जितने नीचे होंगे वाइट में एक कम होगा, ठीक है। मान लो यहाँ पे चार अगर नीचे हैं तो वहाँ पे तीन ही होगा, ठीक है।
इस तरह याद रख सकते हो, ठीक। चलो देखते हैं, not more than two boxes are placed above F. F के ऊपर दो से ज़्यादा नहीं होंगे, तो भाई देख लो जगह कहाँ बची हुई है, भाई यहीं आएगा हंड्रेड परसेंट, और नीचे रख देंगे तो दो हो जाएगा ना, तो एफ की भी प्लेस हमें पता चल गई, ठीक। चलो F which contain purple colour, तो एफ को जो पर्पल पसंद है, पी यू आर पी, ठीक, कंफर्म। चलो आगे देखो, the red colour box is not placed immediately above purple colour box, तो यहाँ पे रेड नहीं होगा, ये पता चल गया मुझे, ठीक है। चलो आगे देखो, green colour box is placed just above the blue colour box. Green जो है, ग्रीन वो ब्लू के जस्ट ऊपर है, और ब्लू हमें दिया हुआ है ना, ब्लू दिया है कि नहीं दिया है, देखो ग्रीन ब्लू दिया था यहाँ पे, तो ग्रीन मैंने लिख दिया, इसको भी हटा दो। अब जो होता जा रहा है उसको हटाते जा रहे हैं। इसमें देखो एक अच्छी बात यही होती है कि आपकी कंडीशन जैसे जैसे बढ़ती है, अगर आपने एक चीज़ दो चीज़ पुट कर दी तो वो धीरे धीरे उसी से इंटरकनेक्टेड होते हैं और एलिमिनेट करना आना चाहिए आपको, ठीक है। तो धीरे धीरे चीज़ें समझ में आने लगती हैं। और आएगा कैसे, अब देखो अप्रोच, क्या अप्रोच यूज़ कर रहा हूँ, कैसे मुझे चीज़ें याद रहती हैं। अगर मैं ए को रख रहा था, मुझे पता था ए वहाँ पे आएगा तो चार लोग का गैप तो हो ही नहीं रहा कहीं, है ना, ये मुझे तुरंत दिख गया। अगर ए को ही ना रख पाता मैं तो ना जी को रख पाता, ना एफ को रख पाता, ना पर्पल रख पाता, ना ब्लू रख पाता, कुछ ना रख पाता मैं, सी भी ना रख पाता, है ना। तो एक को रखा तो सब रखता चला गया, ठीक। चलो आगे देखो, box B is placed above box D, D जो है उसके ऊपर है बी, ठीक है। तो अब यही जगह दिख रही है खाली एक जगह मुझे कि बी को यहाँ रख दूंगा और डी को यहाँ रख दूंगा, ठीक है। इतनी कंडीशन मेरी हो गई। अच्छा ये वाली कंडीशन भी मेरी हो गई थी एफ वाली ना, तो अब एक ही कंडीशन मेरे पास बची हुई, ये वाली कंडीशन, ये वाली है ना, ये वाली। अब बताओ इसमें क्या करना है। अब कह रहा है रेड के नीचे जितने होंगे वाइट से एक कम होंगे। देखो अगर मैं रेड को यहाँ रखूँ, चलो यहाँ पे तो रेड होगा ही नहीं, पहली बात वहाँ तो मना कर रखा था, चलो रेड को यहाँ रखता हूँ, रेड को इस जगह पे हाईलाइटर्स दिखाता हूँ मैं आपको। अगर मैं रेड को यहाँ रखूँ, एक दो तीन, मतलब वाइट के ऊपर दो होने चाहिए, एक दो, यहाँ तो पर्पल बैठा है, गलत हो गया। अच्छा रेड को यहाँ रखूँ, एक दो, तो वाइट के ऊपर एक होना चाहिए, एक यहाँ वाइट आ सकता है, बिल्कुल पॉसिबिलिटी बहुत सही बन रही है। रेड को यहाँ रख नहीं सकता, अगर रख सकता तो फिर रेड और वाइट में एक वो हो जाता, कॉम मतलब, अ, इधर और का केस बन जाता, ठीक है। तो बस हमें एक कंडीशन यही थी जो सेट वो जो हमारा कंडीशन था ख़त्म होने के बाद जो रखनी पड़ी है वो है वाइट को हम यहाँ रखेंगे और रेड को यहाँ पे रखेंगे। अब एक कलर कौन सा बच गया हमारे पास, कहाँ है, black white green green red green blue pink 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 colour बचा ना, पी I N के। ये हमारी सिटिंग puzzle बनकर रेडी हो गई। तो ये बहुत नॉर्मल लेवल था, बहुत ह-, हल्का लेवल था जो क्लर्क में, हाँ क्लर्क में चांसेस हैं ऐसा लेवल आने के, ठीक है। तो बिल्कुल इस लेवल के रेडी रहना, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। कुछ गड़बड़ी हुई है puzzle में, अगर कुछ लगता है कि आपको ये गलत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं उसका सही वर्जन अगर मैं देखूँगी हाँ सच में गलत है तो सही वर्जन भी लेकर आऊँगा आपके साथ, ठीक है, शेयर करूँगा। तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर समझ में आई हो, अच्छा लगा हो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और मेरा Telegram चैनल डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि सारी पीडीएफ वहीं जाने वाली है और सारी वीडियो की लिंक वहीं पड़ रही है, ठीक है। तो आई होप चीज़ें सही होंगी, लगी होंगी। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and God bless you all.